स्कीम का नाम है P M E J P Y. ये प्रधानमंत्री का जो है ना एम्प्लॉयमेंट स्कीम है। सर, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की योजना है कि देश में जो युवाओं युवाओं की एक फ़ौज खड़ी हो रही है और उनके लिए जो भी लोग पढ़ते लिखते हैं वो सभी सरकारी नौकरी की तरफ तरफ भागते हैं। तो गवर्नमेंट चाहती है कि हमारा युवा अपना काम धंधा, अपना रोजगार शुरू करे।
जब तक S C, S T, O B C, minority और किसान कम्युनिटी के लोग बिजनेस में नहीं आएंगे, उनकी दशा और दिशा दोनों नहीं बदलेगी। भारत सरकार की लगातार कोशिश है कि इस देश के वो तमाम लोग जो जातीय वर्जनाओं की वजह से या किसी और वजह से बिजनेस से छूट गए हैं, बैंकिंग सिस्टम से छूट गए हैं, उनको बैंकिंग सिस्टम से जोड़ा जाए। और इसी कड़ी सरकार की एक प्रोजेक्ट है कि एक लाख से एक करोड़ तक आपको लोन मिलेगा और S C, S T, O B C के लिए खास छूट भी है, महिलाओं के लिए भी छूट है। मेरे साथ S C, S T bank employees welfare association के जनरल सेक्रेटरी जय भगवान बॉस जी हैं। पिछला इंटरव्यू भी हमने आपके लिए किया था। एक बार फिर से हम इससे, चूँकि रिस्पांस बहुत ज़्यादा आया है तो लोग जानना चाहते हैं डिटेल से, तो इस बार हम डिटेल जानकारी दे रहे हैं। सर, ये क्या योजना है भारत सरकार की?
सर, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की योजना है कि देश में जो युवाओं युवाओं की एक फ़ौज खड़ी हो रही है और उनके लिए जो भी लोग पढ़ते लिखते हैं वो सभी सरकारी नौकरी की तरफ तरफ भागते हैं। तो गवर्नमेंट चाहती है कि हमारा युवा अपना काम धंधा, अपना रोजगार शुरू करे और वो दूसरे लोगों को भी रोजगार दे, और उसके लिए धन की आवश्यकता होती है। तो धन के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने स्कीम बनाई है, जो हम पहली बार कह चुके हैं कि मुद्रा लोन जो है वो पचास हज़ार रुपये से लेके
हम्म, हम्म, कोई नहीं, फोन, हाँ,
पचास हज़ार रुपये से लेके और दस लाख तक का है। उसमें जो डिटेल की आप बात करते हैं, जो पचास हज़ार तक के लोन हैं उसको हम शिशु ऋण कहते हैं, और उसके बाद जो है हमारा किशोर पाँच लाख तक का है और तरुण जो है वो दस लाख तक का है। ये तीन उसके अंदर बाइफरिकेशन है। तो जिस तरह का आदमी अपना काम करना चाहता है, रोजगार करना चाहता है, अपना बिजनेस करना चाहता है, उसके लिए वो मुद्रा लोन में ये जो है बैंक से, जितने भी सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक हैं उनसे अपनी प्रोजेक्ट रिपोर्ट दे के और अपना काम धंधा शुरू कर सकता है।
मतलब किसी भी सरकारी बैंक में जाकर।
हाँ, सार्वजनिक क्षेत्र के जो बैंक हैं उनसे।
और ये जो एक लाख से लेकर एक करोड़ तक का योजना है, ये कौन सा है?
ये इस स्कीम का नाम है P M E J P Y. ये प्रधानमंत्री का जो है ना एम्प्लॉयमेंट स्कीम है, जिसके तहत एक करोड़ तक के लोन जो है ना वो कोई भी नया एंटरप्रेन्योर जो है ले सकता है।
और उसमें आपको हम पहले भी पिछली बार भी हमने अपने इस इंटरव्यू में कहा था, एक करोड़ तक के लोन में अपनी प्रोजेक्ट रिपोर्ट आपको देनी पड़ेगी। जो भी प्रोजेक्ट वायबल पाया जाएगा उस प्रोजेक्ट के ऊपर जो है ना सार्वजनिक क्षेत्र के जो बैंक हैं वो फाइनेंस करेंगे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम है और उसमें ओबीसी के लोग भी अपनी भागीदारी सुनिश्चित कर सकते हैं। जो आपने स्कीम एससी, एसटी, ओबीसी और जनरल की जो महिलाएं हैं वो उसमें लाभान लाभ लाभ ले सकते हैं।
कितना परसेंट तक छूट है अगर वो लोन चुका देते हैं तो?
सर, छूट की बात, ये एक सब्सिडी योजना है। लोगों को, नए जो एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको प्रोत्साहित करने के लिए वो छूट है। ओबीसी के जो लो, लोग रहेंगे बिजनेसमैन उनको पंद्रह परसेंट की है। सॉरी, जनरल के जो लोग रहेंगे, जैसे हमने महिलाओं का नाम लिया, जनरल की जो महिलाएं रहेंगी उनको पंद्रह परसेंट है, ओबीसी के लोग रहेंगे उनको पच्चीस परसेंट है और जो एस सी के लोग हैं उनको पैंतीस परसेंट है।
तो ये ये कुछ लोग हमें रिस्पांस आ रहा है कि किन से संपर्क करो, ये भी सर मतलब किसी भी एसबीआई में जा सकते हैं, किसी भी सरकारी बैंक में जा सकते हैं।
हम तो कहेंगे हमारी मैनेजमेंट इसके लिए, भारतीय स्टेट बैंक की जो मैनेजमेंट है वो ज़्यादा एग्रेसिव है कि भी लोग हमारे यहाँ आके अप्लाई करें और जितने भी वायबल प्रोजेक्ट रहेंगे, जो सही उनकी योजना है, सही प्रोजेक्ट है, उनके ऊपर हम लोन देंगे। लेकिन वो भारत सरकार की तरफ से तो किसी भी सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक में जाके अप्लाई कर सकते हैं।
किस तरह की तैयारी से जाएं ताकि समस्याएं कम हों?
सर, तैयारी के साथ देखिएगा, मैं तो अपने बैंक की बात भी कर सकता हूँ, दूसरे बैंकों की बात भी करूँगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बात भी करूँगा। जो ये P M E J P Y का जो पोर्टल है उस पर जाएं, उस पर सारी चीज़ें देखें। उसमें जो के वाई सी की बात हम करते हैं, के वाई सी में आदमी का फ़ोटो, जो एप्लीकेंट है, आवेदक है, उसका फ़ोटो, उसका पैन कार्ड, उसका आधार कार्ड और जो वो काम करना चाहता है उसकी प्रोजेक्ट रिपोर्ट, और प्रोजेक्ट रिपोर्ट के साथ साथ है यदि ये एक करोड़ तक की बात हम करते हैं तो उसको तीन साल की जो है ना अपनी आ, आ, मतलब प्रोजेक्टेड आईटीआर भी जो है ना उसमें बनवानी पड़ेगी, जिससे बैंक ये सुनिश्चित कर ले कि भाई ये आदमी कितना जो है ना कमाएगा और कितने हमारा पैसा किस तरह से वापस आएगा।
मतलब पूरा रोड मैप आपको देना है।
यस।
तो बैंक में किन से संपर्क करें, सीधे ब्रांच मैनेजर से या किन से?
बैंक में जो भी अधिकारी हैं आप उनसे संपर्क करेंगे तो जिसमें क्षेत्राधिकारी फील्ड ऑफिसर होता है, शाखा में अकाउंटेंट होता है, शाखा प्रबंधक से पहले वो भी है ना जनता को डील करता है और इसके साथ साथ शाखा प्रबंधक तो है ही। और इस काम के लिए स्पेशलाइज्ड ब्रांचें हैं, एसएमई ब्रांचेज जो हैं इस काम के लिए स्पेशल ब्रांचें हैं, वहाँ जाएंगे तो स्पेशलिस्ट लोग भी आपको मिलेंगे और आप जो है जो भी एप्लीकेंट है उसको ज़्यादा अच्छे से उसका लाभ मिल पाएगा।
किस तरह के मतलब काम प्रोजेक्ट में ज़्यादा संभावनाएं हैं? मैन्युफैक्चरिंग, सर्विस सेक्टर, शॉप, क्या किस तरह के प्रोजेक्ट के लिए ज़्यादा संभावना है?
देखो, सबसे ज़्यादा संभावनाएं जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चाहती है मेक इन इंडिया, तो उसमें वो जिसमें निर्माण होता है उसके लिए भारत सरकार ज़्यादा उत्साहित है कि भाई हमारे देश में जो प्रोडक्ट जो है ना, मैन्युफैक्चरिंग के लिए जो लोग है ना, हमारे देश की बनी हुई चीज़ें जो है ना, वो उस पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टैक्सेशन में भी छूट देती है।
मैन्युफैक्चरर मतलब।
बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक के आइटम हैं जिन पे हम बाहर से मंगवाते हैं, दूसरी कंट्री से मंगवाते हैं, तो 28% जीएसटी है, हमारे यहाँ पे 8% 9% जीएसटी पे है। तो इस प्रकार से वो भी एक प्रोत्साहन है और जो है ना मेक इन इंडिया में वो आपके प्रोडक्ट जो है वो फिट हो सकते हैं। साथ ही सर्विस सेक्टर में भी बहुत सारी चीज़ें हैं, वो अलग-अलग प्रोजेक्ट हैं, अलग-अलग योजनाएं हैं, वो एप्लीकेंट को खुद चूज करना पड़ेगा कि भाई वो किस सेक्टर में काम करना चाहता है। सर्विस सेक्टर में जो लोन की व्यवस्था है वो थोड़ी कम है, वो 25 लाख तक है।
मैन्युफैक्चरिंग में ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है।
यस, मैन्युफैक्चरिंग के लिए ही जो है।
तो जो लोग मिलों में, फैक्ट्रियों में काम कर रहे हैं, जिनको अनुभव है प्रोडक्शन का, आ, मतलब सामान बनाने के, चाहे वो कोई भी इक्विपमेंट्स बना रहे हो, टेक्निकल इक्विपमेंट्स बना रहे हो या <clears throat> किसी भी तरह के प्रोडक्शन के काम में लगे हुए हैं, वो ज़्यादा बेहतर हैं कि वो अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं।
जिन लोगों को, ये तो पक्की बात है, जिनको अनुभव अच्छा प्रोडक्शन का, उत्पादकता का अनुभव अच्छा है, वो अपने प्रोडक्ट को अच्छे तरीके से बना पाएगा ये निश्चित तौर से, और वो अपनी कंपनी अच्छे तरीके से चला पाएगा। उसको ये भी पता है रॉ मैट्स कहाँ मिलता है और कहाँ पे जो तैयार माल है वो कौन खरीदता है और किसके पास जाता है और कितनी देर में पैसा आता है, उसके जो अंदर की जो टेक्निकल चीज़ें हैं वो सब जान पाएगा वो।
हम्म। तो अगर आप कहीं काम कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं और अपना बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, अपना प्रोडक्शन शुरू करना चाहते हैं, तो मैं फिर कह रहा हूँ, ऐसे दौर में खासकर S C, S T, O B C, minority और किसानों के लिए, किसान कम्युनिटी के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप उद्योग से जुड़िए। और ये जो एम एस एम ई, जो, जो लघु उद्योग हैं, जो कुटीर उद्योग हैं, वो शानदार हैं और इसके लिए भारत सरकार को शुक्रिया भी कहना चाहिए कि इस तरह के प्रोजेक्ट लॉन्च किए जा रहे हैं। और ख़ासकर इस देश में बड़ा एक तबका है जो बैंकिंग सिस्टम से अछूता है, दूर रह गया है, उसके लिए भी एक बड़ा मौका है। और S C, S T, O B C को छूट भी है, महिलाओं को छूट है। तो अगर आप किसी फैक्ट्री में, कहीं किसी कंपनी में नौकरी करते हैं, प्रोडक्शन का आपको अनुभव है, तो एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट बना के आप सरकारी बैंकों से लोन ले सकते हैं और अपना काम शुरू कर सकते हैं। नेशनल दस्तक की लगातार कोशिश होती है कि जो बेहतर चीज़ें हैं समाज के बेहतरी के लिए, देश की बेहतरी के लिए, वो आपको बताया जाए। और इसी कड़ी में बातचीत थी, हमारे साथ थे स्टेट बैंक के S C S T welfare association के जो जनरल सेक्रेटरी हैं जय भगवान बौद्ध जी, बैंक में एक अधिकारी भी हैं और फेडरेशन भी चलाते हैं, सामाजिक लोगों को प्रोत्साहित भी करते हैं और ये जानकारी दे रहे थे। तो आप भी अपने नज़दीक के ब्रांच में जाकर, किसी भी सरकारी बैंक में जाकर वहाँ से संपर्क कर सकते हैं और बाकी प्रोसेस भी जान सकते हैं। पूरी बातचीत कैसी लगी अपनी प्रतिक्रिया भी जरूर दीजिए। शुक्रिया sir.
Thank you sir, thank you.
Shambhu Kumar Singh, national Dastak, Delhi. National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।